Hey everyone, welcome back हाजिर हुआ आपके लिए लेकर एक ब्रिलियन्ट साउथ कोरियन लव स्टोरी थ्रिलर मुवी की एक्स्प्लेनेशन जिसका नाम है देजी एंड एक फिल्म साल 2006 में रिलीज भी थी इसकी IMDb देटिंग है 7.5 स्टार्स आट ओफ 10 विच प्रेटी गुड एक्स्प्लेशन स्टार्ट करने से पहले मेरे आप सब इसे एक रिक्वेस्ट है अगर यह वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके कॉमें यस लिख दीजे साधी साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकन भी प्रेस कर दीजे Now with no further delay, let's begin फिल्म शुर्य होती है एक विलेज के खुपसूरत से सीन से जहां में डेजी फ्लावर्स को दिखाते हैं एक लड़की साइकल चलाते वे जा रहे होती है फिर वे एक नदी किनारे बैट कर पेंटिंग बनाती है लोड़ते वक्त बहुती तेज बारिश हो रहे थी और वे शॉप के शेड में खड़ी हो जाती है और नरेट करती है आज फिर से बारिश हो रही है हमेशा जब भी बारिश होती है मुझे जगर ढूणनी पड़ती है बशने को क्योंकि मैं चाता नहीं रखती और ऐसा इसलिए क्योंकि मेरी परवा करने वाला कोई नहीं है मैं बिमार पड़ू या ठीक रहूँ और अब मुझे खुट के साथ रहने की आदत हो गई है मेरे ग्रैंट फादर मुझे कहते है एमिली आखिर में बारिश रुखी जाएगी और सूरज की रोशनी कुमे घेर लेगी और तुम्हारे जिंदगी में भी कोई जरूर आएगा मैं 25 साल की हो गई हूँ और अपने पहले प्यार का इंतिजार कर रही हूँ उसके बाद दिखाते हैं कि बारिश रुख जाती है और एमिली वहां से चली जाती है फिर वन रेट कती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि इस तरह से उससे मिलूँगी लगब एक साल बीट गए थे हम दोनों को एक दूसरे को देखते हुए मैं वो दिन कभी नहीं भूल सकती वीकडेस पे मैं अपने ग्रेंट फादर के एंक्टी शॉप पे काम करती थी तब ही फ्लावर्स करके कोई चिलाता था और एमिली देखती थी कि गेट पे किसी ने डेजी फ्लावर्स रखके गया है लेकिं उसे पता नहीं था ये किस ने रखा था वो अपने एक्जिबिशन के लिए बहुत से पेंटिंग्स बनाई रही होती है क्योंकि उसकी पहली एक्जिबिशन थी और उसे अपना बेस्ट करना था फिर वो बताती है कि वीकेंड्स में मैं एक स्ट्रीक पेंटर हूँ तो उस दिन उसके पास एक जॉन नम का बंदा आता है उसके हातों में वैसे डेजी फ्लावर्स थे जैसा कि एमिली को रोज मिला करते थे जॉन उसे खुद की स्केच बनाने को कहता है और एमिली सोचती है ऐसे तो मुझे को सारे कस्टमस अजान लगते हैं लेकिन ये पता नहीं क्यों जाना सा लगता है शायद ऐसा इसलिए क्योंकि एक्जैक चार पंदरा में आया है मुझे ऐसा फील हो रहा है ये मेरी पे स्केचिंग हो सकती है तभी जॉन कहता है मुझे जाना होगा पर एमिली कहती है लेकिन स्केच कंप्लीट नहीं होई जॉन कहता है कोई बात नहीं मैं कल इसी समय आ जाऊंगा कल कंप्लीट कर देना और डेजी को उधर ही छोड़ एक स्माइल देकर वो चला जाता है रात को एमिली उसकी स्केच कंप्लीट कर सोचती है वो अच मेरे तरफ नहीं मेरे पीछे की ओर देख रहा था अगले दिन वो एक्जाक्ट चार पंदरा में पहुंच जाता है और एमिली कहती है कि उसने जॉन की पुरानी स्केच पे कॉफी गिरा दी तो उसे आज दुबारा से बनाना पड़ेगा इस बार भी वो पीछे की ओर देखता है तो एमिली उसके सर को घुमाती है और कहती है सर प्लीज मेरी ओर देखो तभी मैं बना पाऊंगी वो हस्ते वए कहता है sorry and of course दुबारा वो जल्दी जाने लगता है लेकि एमिली उसकेच कंप्लीट कर लेती है और जॉन को दे देती है जॉन पुछता है कि आप मेरी पेंटिंग बना सकते हो एमिली कहती है हाँ लेकिन इसमें सकेच से ज्यादा पैसे लगेंगे वो कहता है ठीक है अगले हफ़ते मैं फिर से यह आऊंगा प्लीज बना देना एमिली उसके शकल को जब घुमाती है तो उस पर थोड़ा सा दाग लग जाता है तो उसे प्यास साफ करती है और जॉन चला जाता है एमिली उसे देखती रह जाती है उस शाम उसके ग्रैंट फादर उसकी कुछ फोटोज लेते है उसकी पेंटिंग के साथ उसके ग्रैंट पाउसे कहते है तुम इतनी ज्यादा पेंटिंग्स में घुश चुकी हो कि तुम्हारे लाइफ में कोई लड़का कैसे आएगा एमिली कहती है मैं सिर्फ 25 साल की हूँ अभी तो सिर्फ आपके साथी रहना चाती हूँ फिर दिखाते है अगले हफते बहुत तेज बारिश होती है और जॉन नहीं आता और उसके अगले दिन एमिली जॉन का वेट करती है एंट जॉन एट लास्ट आही जाता है जॉन कहता है तुम इतना दिर मीड़ा व्यूट करेदी एमिली कहती है नहीं ऐसी कोई बात नहीं है तब ही उसे जॉन के हाथों में पट्टी दिखती है वो पुछती है क्या हुआ जॉन कहता है कुछ नहीं कल पारिश हो रही थी उसी हमें स्लिप कर गया उसके बाद एमली नरेट करती है उस दिन हम मानू ऐसे बात करे थे जैसे हम पुराने दोस्त हूँ उस दिन के बाद हम ऐसे हफ़तों मिलते रहे और वो हमेशा पेंटिंग बनवाने आता था एक दिन जॉन एंटी शॉप पे आता है और एमली के लिए डेजी लेकर एमली उसे अंदर ले जाती है और वो उसके शॉप के एंटिक्स को देखता है एमली पूछती है तुम्हें कै करती है नहीं नहीं यह तुम्हारी नहीं है यह किसी और की है तभी जॉन को एक पेंटिंग दिखती है और वो पूछता है यह कहां की है तभी एमली सोचना शुरू करती है और कहानी पास्त में आती है उस साल गर्मी के मौसम को मैं अपने ग्रैंट फादर के यहां बिताई पर अगले दिन वहाँ पे लॉक की जगा एक ब्रिज बन गया था और मेरी पेंटिंग केट भी किसी ने वापिस लाकर रख दी थी वो बिलकुल नहीं जानती थी ये किसने क्या पर वो चिला कर थैंक्यू कहती है और फिर उसी जगा एक पेंटिंग बना कर रख देती है एक महीने बाद वो अपने ग्रैंटिंग के शॉप आ गई थी और उसे वहाँ पे रोज डेजी फ्लावर के पॉट मिलना शुरू हो जाते हैं फ्लावर सेंडर ने कभी भी खुद को नहीं दिखाया था शायद वो अपनी फीलिंग्स बतानुए में गबराता था फिर हमा जाते हैं उसी सीन जो एमली सोचना शुरू करती है वो अपने मन में कहती है शायद मुझे वो इंसान अब मिल चुका है जो मुझको डेजी बेजा करता है उसे लगता है कि जॉन ही वो बंदा है जॉन भी एमली से प्यार करने लगा था और वो जोर से उसे हग कर ल लाना कि वो कौन से रास्ते से ड्रग सप्लाइ करते हैं एशिया और यॉरॉप में तो एक दिन वो नजर रख रहा होता है डीलस पे और वहां पे एक फ्लावर शॉप से वो डेजी का पॉट उठा लेता है और उधर ही एमली पेंटिंग बना रही होती है तो वह उसके पास और फिर से अपने तरफ की कहानी सुनाता है कि पहले तो वह सिर्फ इंविस्टिगेशन के लिए एमली के सामने बैठता था लेकिन अब उसे सच मिछ एमली अच्छी लगने लगती है जिस सैटरडे को उसने एमली को कहा था कि वह उसके लिए सकेच ने पेंटिंग चाता है तो उस दिन बारिश होने लगती है तो वह उधर आया तो था लेकिन छिपका था एमली को देख रहा होता है तो उसी दिन उसे एक बंदा कुछ अजीव लगता है तो वह उसका पीछा करता है लेकिन जॉन उससे पिट जाता है और इसलिए उसके हाथों में पट्टी बंदी है और एज तुम्हारी इसके करीब होगी जॉन कहता है अगर तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ पता चल गया फिर भी तुम मुझसे उतना ही प्यार करोगी और तो विचानक एक गोली की आवाज आती है जॉन और कुछ लोगों में फाइट शूट हो जाती है और वहाँ प पकड़ पाता है और वो धरीब भ्योश हो जाता है और इस दौरान एमली की आवाज चली जाती है क्योंकि उसे गोली लगी थी और जॉन को कोरिय वापस भीज दिया जाता है लेकिंग अभी भी एमली को डेजी हर रोज मिलते थे तो आकिर कौन है जो एमली को डेजी भीज की स्मेली जानता था लेकिन एक आदमी से सुना था कि फूलों के खुश्बू में बारूत की खुश्बू खतम हो जाती है इसलिए मैं डेजी जुगाना शूरू किया था लेकिन सारे फूल मेरे लिए खुश्बू नहीं होते जैसे ट्यूलिप का मतलब है काम और मेरे काम म बारूद तो हो गई देसलमा की कॉंट्रेक किलर एजेंसी का मेंबर था वो एमली के ग्रैंट फादर के गौव में ही था और एक हाउस बोट पे रहा करता था उधर ही उसने एमली को पेंटिंग करके देखा और फिर उसे रोज देखने लगा और अब में पता चलता है उसी न वो एमली को रोज देखना चाता था तो वो भी नेदर लैंड की उसी जगह पे चला जाता है जहांपे एमली के ग्रैंट फादर के एंटिक शॉप था वो रोज एमली को डेजीज देखता और एक बिल्डिंग से उसे देखता रहता जब वीकेंड पे पेंटिंग बनाने र मार की वो इनसान था जिसने बाडिश वाले दिन जॉण को पीटा था क्योंकि उसे लगा था जॉण भी उसकी तरह कोई किलर है लेकिन जॉण उसका ओपोजेट निकला यानि मार की एक किलर था और जॉटर भी जिसने जॉट करा था कंदे पे और इसी कारण वो गेर जाता ह और एमिली को गुली लग जाती है दुश्मनों की एमिली अब हॉस्पिटल से अपने ग्रेंट फादर के घर आ जाती है और उसके ग्रेंट पा उसका होसला बढ़ाने की कोशिश करते हैं जॉण उसे इतने दिनों में एक भी बर मिलने नहीं आता और वो दुबारा से वीके वापिस आऊंगा कल बना देना उस दिन मार्ग अपनी गाड़ी से एमिली को घर चोड़ देता है और फिर वो रोजी एमिली को अपनी गाड़ी से एक घर चोड़ने लगता है एमिली उसके साथ आती तो थी लेकि किसी भी उनसे बात नहीं करती थी उसकी आवास तो जा तोकि थी मार्क उसे फसंद करता था लेकिन वह अब भी जॉन का वेट कर रही थी एक दिन एमली उसे डिनर को पूछ लेती है दोने एक रेस्टरेंट पर जाते हैं और वहां पर एमली को बैठा कर वह कहीं जाता है उसे एक और टास्क मिला था किसी और को मारने का मार्क को डेजी देने वाला इंसान समझती थी और वह मार्क को अपनी लव स्टोरी लिख कर बताती है मार्क कहता है वेट करने से कुछ नहीं होगा चलो मेरे साथ वह दोनों पता करते हैं और जॉन का एक टीम मेट उसे बताता है कि जॉन को कोरिय से आने की जाज़त नहीं मिलेग मार्क कहता है टेंशन मतलो वह 15 एप्रेल को यहाँ जरूर आएगा 15 एप्रेल एमली के एक्जिबेशन का डेट था मार्क उसे अपनी हाउस बोड पर ले जाता है पर नीचे जाने से मना करता है क्योंकि वह स्टोर रूम था जहां पर एमली की गिफ्ट करी पेंटिंग थी वौ एमली को नहीं बताना चाता है कि वही एड़ेजी गए फिर दिखाते हैं जॉन कुरिया से वापिस आ जाता है और व एमली से मिलना चाता था उस कहते हैं तुम्हें क्या लगता है तुम इसे छोड़ कर गए और वो तुम्हारा वेड़कर होगी वो किसी और के साथ है जॉन एमिली को कॉल करता है और वो पेक अप कर लेती है लेकिंग जॉन कुछ भी बोल नहीं पाता वो खुद को दोशी मानता था एमिली की वोई जाने का एक दिन हिमत कर वो एमिली से मिलने जाता है और वहाँ पे मार्ग भी था एमिली उसे देखते ही अंदर बुलाती है औ एमली जॉन को बताना चाहती थी कि उसके लिए सिर्फ जॉन के साथ रहना मैटर करता है और कुछ भी नहीं लेकिन वो कुछ नहीं कह पाती वो रोती रह जाती है और जॉन गिल्ट में महां से चला जाता है वो जॉन को रोकने के लिए गेट पे बहुत मारती है लेकिन जॉन नहीं रुकता अगले दिन जॉन अपने बॉस के साथ उस शूटर का पता ला था जिसने ओपन मार्केट पर हमला किया था उसका बॉस कहता है मैं जानता हूं इन शूटर के एजनसी को मैं उन्हें खुद के मडर का पैसा दूँगा और वो उसी किलर को भीजेंगे और हम लो करनी है जोन अपने टीम से कॉंटेक्ट हटा कर मार्क के साथ कार में कही चला जाता एंजान समझ गया था कि यही वो श्यूटर एंज कि उसने neighbourhood पेवोर शूटर फरन का कृष सामनर का पया चाहिभी जाभी हम मार कहता है हम दोनों में से एक ही एक्जिबिशन जा पाएगा। जॉन कहता है दोनों ही चलेंगे और लास्ट में जिसको भी चूज करेगी दूसरा उसका गुड़ फ्रिंट बना रहेगा। मार कहता है कि तुम ही ज्यादा सहीर होगे एमिली के लिए। लेकिं मार की आँखों में एक इविल सी हसी थी। जॉन मार को दोस्ट समझ लेता है और फिर कार से उतरकर चला जाता है। उस दिन उधर ही खतम हो जाता है और अगले दिन एक्जिबिशन में सब आये थे। सिर्फ जॉन नहीं था। वह उसका बॉस बताता है जॉन ड्यूटे के वक्त मारा गया। मतलब वो लाश्ट मार के साथ ही दिखा था। मार क नज़र चुरा रहा था और एमिली महुत रो रही थी। उसके बाद पूरे एक साल भी जाते हैं और मार क एमिली का अच्छा दोस्ट बन चुका था। उसके ग्रैंट पाउ से शादी के लिए रहे देते हैं। नेक्सीन में एमिली जॉन के टूम पे फूल रखती है और तब जॉन का बॉस वहा आता है। जॉन के कादिल का कुछ डीटेल्स देता है। वह कहता है जो भी था उसे क्लासिकल म्यूजिक बहुत पसंद था। तब एमिली को याद आता है मार को भी क्लासिकल म्यूजिक पसंद है। जॉन का बास इस बार खुद की सुपारी देता है ताकि वो असली कातिल को पकर सके यह एमली मांक के हाउसबोड के स्टोर रूम पे चेक करती है उसे एक बैग मिलता है उसके बाद वो मांक से मिलनी जाती है उसके दूसरे घर पे मांक उसे कॉफी पिलाता है और फिर हमत कर एमली उसे बैग खुल दिखाती है और क्याती है तुम ही होना वो कातिल कि कि उस बैग में गन थे और जॉन और उसके बास की फोटो भी वो गुस्से में गन टान देती है मांक पे लेकिन चलाते वक रोते रोते गिर जाती है क्योंकि मांक ने एमली की कॉफी पे नशीली दवाई मिलाई थी यहां जॉन का बॉस मांक से बदला लेने को तयार था और तब ही एमली को होश आता है और वो पेंटिंग बाती है जो उसने अंजान डेजी गाय को दिया था और उसमें एक नोट भी था जिसमें मार्क सारा सच लिख देता है कि वही डेजी गाय है और वो एक क्रिमिनल है इसलिए गए एमली को कभी सच नहीं बता पाया क्योंकि उसके लिए Emily के साथ रहने से ज़्यादा उसी सुरक्षा ज्यादे important थी उसे माफी मांगता है और कहता है प्लीज किसी deserving इंसान को ढूल लेना और हमेशा खुश रहना मारक अब John के बॉस को मारने ही वाला होता है लेकि Emily वहाँ पहुँच आती है वो पेंटिंग हवा में दिखा कर बोलती है भले उसकी आवाज नहीं निकलती लेकि मांग उसके लिप्स पढ़ लेता है कि वो मांग को थैंक्स बोल रही थी और उसे ना पैचाने के लिए सौरी भी मार्क बिल्डिंग से उतर कर Emily के पास चला जाता है और John का बॉस उन दोनों को बात करने देता है मार्क उसे सौरी कहता है कि उसने उसे नहीं बताया कि वही डेजी गाया है और वो ये भी बताता है कि वो John को बचाने में नाकामयाब होता है क्योंकि उसके शाती चिपकर उसे मार देते हैं तब एक लाइट के रिफ्लेक्शन से Emily को दूसरे शूटर दिखता है जो मार्क को मारने वाला था वो खुद घोली खा लेती है और मार्क को बचा लेती है उसके बाद दिखाते है Emily बचनी पाती और मर जाती है और मार्क रोता रोता गुस्से में पागल हो जाता है और अपने गैंग के सारे मेंबर्स को खतम कर देता है मूवी एंड होती है दिखाते हुए मार्क रस्ते पे चल रहा होता है तो एक आनी के एंडिंग बहुत ही ज़ादा दुख बड़ी थी इसकी सबसे बड़ी खासियत इसकी म्यूजिक और उसके एक्टर्स हैं जिनकी परफॉर्मिंस ला जवाब थी तो वह आपके मन में जो भी सवाल होंगे उनके मैं जवाब दे दू बैसी के लिए कानी तीन लोगों की है Emily, John और Mark Mark Emily से प्यार करता था और उसके लिए एक ब्रिज विनवा देता है और Emily भी अननौइंगली उसे से प्यार करती है पर अणजाने में उसी जान को डीज सिगारी समझ कर उससे अपना दिल दे बैठती है और अन्थ में पहले John, फिर Emily दुनम मर जाते है अर Mark अकेला रह जाता है एमिली को मारने हो वाला Mark की एजिंसी का इस शूटर था इसका काम था कॉंट्राक के लिंग और फक़ुस्वय Mark इस पूरे एजिंसी को अकेली ख़तम कर देता है और निकल जाता है अकेले एक दुख बरे सफर में होकर भी एमिली माक की ना हो पाती और ना होकर भी वो जॉन की हो जाती है यह काहनी की वे आफ टेलिंग नौन लीनेर होती वे भी आपको इससे प्यार हो जाएगा और इसकी सिनेबाटोग्राफी एवन थी और अगर आपको इस पैतरीन फिल्म का लिंक चाहिए तो आप इंस् करूं